उत्तर प्रदेश के गोरखपुर स्थित गीता प्रेस महज प्रेस नहीं बल्कि हमारी धरोहर है, जो हमारी संस्कृति को सहेज कर उसे जन जन तक प्रसारित करती है। इनकी पुस्तकों पर लिखे श्लोक सिर्फ पुस्तकों पर ही नहीं छपे बल्कि हमारे मानस पटल पर भी अंकित हो चुके हैं। Radheshyam Khemka एक मशहूर नाम इसी गीता प्रेस से आता है। गीता प्रेस के अध्यक्ष रह चुके और सनातन धर्म के प्रसिद्ध मासिक पत्रिका कल्याण के संपादक थे। तीन अप्रैल 2021 को 27 वर्ष की उम्र में केदारघाट काशी स्थित उनके गृह निवास में उनका निधन हो गया था। उन्होंने गीता प्रेस के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। भारत सरकार ने हाल ही में उन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार, जो भारत के नागरिक के तौर पर द्वितीय सबसे बड़ा पुरस्कार है, उससे सम्मानित किया है। राधेश्याम खेमका करीब 40 साल कल्याण के संपादक रहे थे। उन्नीस सौ बिरासी वर्ष में वे गीता प्रेस की कल्याण पत्रिका के संपादक बने। उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान कई महापुराणों तथा कर्मकांड व संस्कारों के दुर्लभ ग्रंथों का प्रमाणिक संस्करणों का संपादन किया और पुस्तकों का प्रकाशन उन्हीं के सुझाव पर किया गया था। इसमें नित्य कर्म पूजा प्रकाश, अंत्य कर्म श्राद्ध प्रकाश, गया श्राद्ध पद्धति, त्रिपिंडी श्राद्ध पद्धति, संस्कार प्रकाश, गरुण पुराण सारोद्धार व जीवच श्राद्ध पद्धति आदि पुस्तकें हैं। स्वामी करपात्री जी, शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती, पुरी के शंकराचार्य स्वामी निरंजन देव तीर्थ और वर्तमान पीठाधीश्वर स्वामी निश्चलानंद कथा व्यास रामचंद्र डोंगरे जैसे संतों के संपर्क में उनका जीवन रहा और लगातार उन्हें उनका सानिध्य मिलता भी रहा। वाराणसी में मारवाड़ी सेवा संघ, मुमुक्षु भवन, श्री राम लक्ष्मी मारवाड़ी अस्पताल गोदौलिया, बिरला अस्पताल मच्छोदरी, काशी गौशाला ट्रस्ट से भी वे जुड़े रहे और इन संगठनों में उनकी सेवा भी रही। Radheshyam Khemka जी का जन्म 12 दिसंबर सन 1935 में मुंगेर जिला बिहार में हुआ था और वाराणसी उनके निवास स्थान पर जानी जाती है। उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से एमए संस्कृत की पढ़ाई की और साहित्य रत्न की उपाधि भी प्राप्त की। कुछ समय उन्होंने कानून की भी पढ़ाई की थी। व्यक्तित्व के बारे में यही कह सकते हैं कि Radheshyam Khemka पूरी तरह धार्मिक व सात्विक प्रवृत्ति के थे। वह स्टील या लोहे के बर्तन में कभी भोजन नहीं करते थे। गीता प्रेस आते थे तो यहाँ पत्तल में खाना खाते थे और कुल्हड़ में पानी पीते थे। इतना ही नहीं, उन्होंने कभी चर्म वस्तुओं का उपयोग नहीं किया। जूता भी कपड़े या रबर का ही पहना करते थे। तो इन सबसे प्रस्तुत होता है कि वे कितने सात्विक व धार्मिक प्रवृत्ति के थे। आज हम सबको बहुत ही आनंद है कि इन जैसे व्यक्तित्व को भारत सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया। आप सब भी इनसे प्रेरणा लें और हमारे सनातन धर्म को समस्त विश्व तक फैलाएं। धन्यवाद आपको मुझे सुनने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको यह विवरण अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को शेयर करके आप Radheshyam Khemka जी के बारे में अन्य लोगों को भी ज़रूर बताएं।